नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब के ज्ञान चक्षु चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आजकल की भागदौड़ भरी लाइफ में कमर दर्द, गर्दन दर्द आदि होना आम बात है। इसके अलावा अर्थराइटिस या गठिया भी आजकल आम समस्या बन गई है। कई बार ये जहां आंतरिक बीमारियों का संकेत होती हैं, वहीं अधिकांश समय गलत तरीके से सोने या शरीर के ख़राब पोस्चर के कारण भी समस्याएं होती हैं। यह न सिर्फ आपके लिए तकलीफ़देह होती हैं, बल्कि इनकी वजह से मानसिक थकान और रोज़ाना के काम सुचारू रूप से पूरा कर पाने में आपको बड़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, अगर ऐसे में दर्द निवारक दवाओं का सहारा लेना आपकी मजबूरी बन जाती है तो वो भी आपके स्वास्थ्य के लिए घातक होती है, क्योंकि शायद आपको पता नहीं है कि इन दवाओं के इन दवाओं के लगातार इस्तेमाल से हड्डियों और लीवर को बहुत नुकसान होता है। इसलिए जितना हो सके इन दवाओं से बचना चाहिए। इसके लिए कुछ व्यायाम या अपनी लाइफस्टाइल में बदलाव करने की कोशिश करें। यहाँ हम आपको ऐसी ही एक चाइनीज़ आइस उपचार विधि के विषय में बताने जा रहे हैं, जिसके प्रयोग से आप हड्डियों के और जोड़ों के दर्द से चमत्कारिक रूप से निजात पा सकते हैं। यह थेरेपी चीनी एक्यूपंचर विधि का ही एक हिस्सा है, जिसे फैंगफू के नाम से जाना जाता है। यह एक ऐसी विधि है दोस्तों, जिसमें गर्दन के एक खास हिस्से फैंगफू पॉइंट पर बर्फ़ को रखा जाता है। यह थेरेपी न सिर्फ दर्द निवारक होती है, बल्कि शरीर की थकान को भी दूर करती है। इस प्रकार आप फ्रेश या, या कहें पहले से ज़्यादा ऊर्जावान आपको नए आपको महसूस करेंगे। इसको कैसे करना चाहिए इसके लिए आपको बताता हूँ। इसके लिए आपको कुछ खास आइस क्यूब्स को एक साफ कपड़े या जिप बैग में पैक कर लें। अब पेट के बल सीधे लेट जाएं और फैंगपू पॉइंट जो आपको थंबनेल में दिखाई दे रहा है उस पर आइस बैग को रखें और 20 मिनट तक उसी अवस्था में रहें। 20 मिनट के बाद आइस बैग हटाएं और धीरे धीरे उठकर बैठ जाएं, फिर थोड़ी देर टहलें। सबसे पहले जब आप आइस बैग रख रहे हैं तो जाहिर सी बात है बहुत ठंडा महसूस होगा, लेकिन 30-40 सेकंड के बाद आपको सामान्य लगने लगेगा। इस प्रक्रिया को दिन में आप दो बार कर सकते हैं, एक बार तो सुबह खाली पेट, दूसरा सोकर उठने के बाद। इसके फ़ायदे दोस्तों, नियमित रूप से इसका प्रयोग करने से शरीर की थकान दूर होती है, आप अधिक ऊर्जावान महसूस करेंगे अपने आप को। इसके अलावा यह कई प्रकार की बीमारियों को दूर करता है, गर्दन और जोड़ों के दर्द में भी बेहद लाभकारी है। इतना ही नहीं, सर दर्द, यहाँ तक कि माइग्रेन के दर्द में भी इस थेरेपी की से आराम मिलता है। महिलाओं के लिए मेंस्ट्रुएशन के दिनों में जो पेट में दर्द आम समस्या है, उससे उसको भी इस थेरेपी से जो है कम किया जा सकता है, जिसमें दवाओं का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं है। हालांकि थायराइड में लगातार डॉक्टरी सलाह की आपको आवश्यकता होती है, लेकिन दवाइयों के साथ अगर आप ये थेरेपी भी लेते हैं तो जल्दी कंट्रोल करने में काफ़ी मदद मिलेगी। अनियमित जीवन जीवन शैली के कारण होने वाली परेशानियों से जो नींद की ना आने की बीमारी पैदा होती है, उसको भी दूर करने में यह काफ़ी कारगर है दोस्तों।
तो आशा करता हूँ कि आप इस छोटी सी ट्रिक को ज़रूर आजमा करके देखेंगे। शुरू में 20 मिनट ना रखें, पाँच सात मिनट से आप आरंभ करके देखें। जितना आप सह सकते हैं उतनी देर बर्फ़ को रखें, आइस क्यूब्स को कपड़े में लपेट करके रखें। मुझे ज़रूर बताएँ दोस्तों आपको ये ऑडियो कैसा लगा, और अच्छी लगने पर इसको शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सबका धन्यवाद दोस्तों। ओम।